जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SP classes में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए IAS Interview में कुछ पूछे गए महत्वपूर्ण सवाल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और आज का अपना जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह कुछ इस प्रकार है। वीडियो को पूरा अवश्य देखें क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण सवाल हैं जो IAS Interview में पूछे गए हैं। जिस प्रकार यह जो क्वेश्चन है कि एक केले को बिना काटे तोड़े तीन लोगों में कैसे बांटोगे, तो अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं क्या होगा इसका आंसर कि बिना एक केले को बिना काटे तोड़े तीन लोगों में कैसे बांटोगी। तो इसका जो आंसर होगा वह है बनाना शेक बनाकर। बनाना शेक बनाकर एक केले को बिना काटे तोड़े तीन लोगों में बांट सकते हैं। अगला क्वेश्चन होगा कि कौन सी ऐसी खाने की चीज़ है जो हजारों साल तक खराब नहीं होती, तो कौन सी है जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर दो क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी से बताइए। कौन सी ऐसी खाने की चीज़ है जो हजारों साल तक खराब नहीं होती, तो आपका आंसर होगा शहद। मधुमक्खियों मधुमक्खियों का जो शहद होता है ये कई सालों तक खराब नहीं होता, इसे हजारों साल तक स्टोर करके रखा जा सकता है और खाया जा सकता है, इसमें कोई स्मेल नहीं आती। गांव में तो शहद जितना पुराना हो उतना ही शुद्ध और गुणकारी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी अपनी कार में बैठा हुआ है, उसे वह दो दरवाजे दिखते हैं, एक हरा और एक लाल। वह सबसे पहले कौन सा दरवाज़ा खोलेगा, तो जल्दी से बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर। एक आदमी अपनी कार में बैठा हुआ है और उसे दो दरवाजे दिखते हैं, एक हरा और एक लाल। सबसे पहले वह कौन सा दरवाज़ा खोलेगा, तो आपका आंसर होगा कार का दरवाज़ा। कार का दरवाज़ा, क्योंकि एक आदमी अपनी कार में बैठा है तो पहले वह कार का दरवाज़ा खोलेगा। अगला क्वेश्चन है कि ग्यारह में कब दो जोड़ने पर उत्तर एक आता, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर चार, ग्यारह में कब दो जोड़ने पर उत्तर एक आता? तो आपका आंसर होगा जब घड़ी में ग्यारह बजते हैं तब बारह और एक जोड़ने पर एक बजता है। तो इस प्रकार सवाल को लोग गणित के गुणा भाग करने लगते हैं। तो इस प्रकार के जो सवाल है इसमें गुणा भाग करने लगते हैं लोग, क्योंकि घड़ी में जो घड़ी में ग्यारह के ग्यारह में दो जोड़ने पर कितने आते हैं, एक आता है। इस प्रकार इसका जो आंसर है इस प्रकार है। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा जीव है जिसका दिल कार जितना बड़ा होता है? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। वह कौन सा जीव है जिसका दिल कार जितना बड़ा होता है? तो आपका आंसर होगा व्हेल का। समुद्र में रहने वाली प्राणियों में से एक व्हेल एक विशाल मछली है जिसका दिल कितना होता है, कार जितना भी कार जितना बड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा फूल है जिसका वजन 10 किलोग्राम तक होता है? तो क्या होगा आंसर, जल्दी से कमेंट में बताएँ। ऐसा कौन सा फूल है जिसका वजन 10 किलोग्राम तक होता है? तो आपका जो आंसर होगा वह है रेफलिया फूल। ये मलेशिया एवं इंडोनेशिया में पाए जाने वाला एक आश्चर्यजनक परजीवी पौधा है। कौन सा? रेफलिया फूल। यह जो होता है 10 किलोग्राम तक का होता है। अगला क्वेश्चन है, किस फल को पकने में दो साल लगते हैं? जल्दी से बताएँ कमेंट में, अगर आपसे आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताएँ किस फल को पकने में दो साल लगते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वह है अनानास। जो अनानास होता है यह एक जो फल है, इसको पकने में कितने साल लगते हैं? दो साल। अगला क्वेश्चन है, कैलकुलेटर को हिंदी में क्या कहते हैं? क्या कहते हैं जल्दी से बताइए, क्या होगा इसका राइट आंसर? कैलकुलेटर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो आपका आंसर होगा कैलकुलेटर को हिंदी में गणक या परिकलक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी घास कौन सी है? जल्दी से बताइए, विश्व की सबसे लंबी घास कौन सी है? तो इसका जो आंसर होगा वह है बांस। बांस जो आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा जीव है जो जीभ से कान साफ कर लेता है? कौन सा जीव है? वह कौन सा जीव है जो जीभ से कान साफ कर लेता है? तो आपका आंसर होगा जिराफ। जिराफ ही एकमात्र ऐसा जीव है जो अपने कान को जीभ से साफ कर लेता है।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी देख सकें यह वीडियो, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।